असलावलेकुम, Welcome back to my channel Mother Diary, आज की वीडियो हमारी पहले महीनी में बच्चों की एक्तियात से मतलिक है, बच्चों की केर कैसे करनी चाहिए, उनकी निक को कैसे स्पोर्ट देना चाहिए, ब्रेस्फीडिंग के लिए कौन सी हबिर्स को डवल्प करना चाहिए, बच्चों की मी स्टिफकेशन बटन पे क्लिक कर दीजिए, सबसे पहले आप नीचे कमेंट बॉक्स में मुझे बताएगे कि आप में से कौन कौन सी मज़स हैं ऐसी जिनका बेबी का फर्स मन्त है, नीचे कमेंट में बताएगे तकि मुझे पता चले कि मेरी जो देखने वाली माये हैं, वो साही एहमियत के हामिल होते हैं, लेकिन नए मा को इन दिनों खास मुहतात रहना चाहिए, हर तरह के मश्रूम पर बिला सोचे समझे अमल ना करे, मा की भरपूर तबच्चे के लिए बेहर जरूरी है, मा देख बाल करने वाली होगी, तो वो बच्चे की जरूरियात का हर वक क्या रखेगी, और इससे मा को पता भी चल सकेगा, कि बच्चा सही है, नहीं सही है, बच्चे को इस वकर कीम चीज़ों की जरूरत होती है, सबसे पहले बच्चे को उठाते वक्ट गर्दन को सपोर्ट देना, नो मुलूद को गौन मे लेते वक्त सर के पिछली हिसे पर उन्हें बहुत जरूरत है कि ख़लना के अर्फ बच्चे को भर जोड़ाने के लिए तो यह बहुत खानना क्योंकर बच्चे की गर्दन की हड़ी बहुत कंजोर होती है, और इंकी गर्दन के पठ्ठे हड़्ी को पूरी तरह सहारा फरामनी करते, शीर्श और बच्चे को ज जोर जोर से जिंजोरने, उच्छाले या बहुत सकती से गुमाने से सर आगी या पीछे की तरह फिलता है, जिसकी वज़से दमाग को नुकसान पहुंच सकता है, इसलिए जब भी उठाएं तो बच्चे की गर्दन को हाथ से सपोर्ड दे, इसके लावा सरसों या जतून के त पदाईश के बाद एक माँ तक बच्चे को खास एत्याक की ज़रूरत होती है, इसी दुरान एक माँ को कई औरते मुख्तरी राय देखकर परिशानी में मुप्चला कर देती है, बच्छे को रोज नहलाया जाए, और माँ को भी रोज नहाना चाहिए, कोई कहता है कम इसके बच्चे की हालत को देखकर ही नहलाये, मसलिक कुछ बच्चों की नाफ जल्दी और असानी से ज़र जाती है, उनको आप रोज़ाना नहला सकती है, तबकि कुछ बच्चों को इतनी तकलीफ होती है कि उन्हें बखार चड़ ज़र जाता है, डॉक्टर्स का कहना है कि नमी जखम पैदा कर सकती है, इसलिए ऐसे बच्चों को नाफ ज़रने तक रोज नहलाने से गुरेज करें, अगर नाफ ज़रने के फोरी बात खून बेह जाए तो परिशान ना हो, बलकि साफ करके जटून का तेल लगा दे, शीरखवा बच्चे को किसी भी मौसमें नहलान बेहर ज़रूरी होता है, लेकिन हमेशा इस बात का ख्यार रखे कि नहलाते वक्त कान या नाक में पानी ना चला जाए, छोटे बच्चे को ठंडे पानी से कभी ना नहलाएए, क्योंगे इसे ठंड लग जाने का खत्रा होता है, सर्दियों के मौसमें बच्चे को ऐसी जग हर दो से तीन घेंटे बद खुराक की ज़रूरत होती है, लेकिन पहली दफ़ा मा बनने वाली खवादीन ये अंदाजा नहीं कर पाती, कि इनके बच्चे का पेट भरा है या नहीं, तो इस मामले बच्चे का वजन भरना इस बात का पता देगा, बच्चे सही मुगदार मे दर्स कर सकता है, दर्स में सिरफ पानी हो तो फोरी तोपर डाक्टर से रुजू करना शाहिए, बच्चे को फीट कराने के बाद इसको कंदे से लगा कर सहलाते हुए डिकार दिलाएए, तकि बच्चा जो दूद उगलता है वो फेपरों में वापिस पलटने से कोई मसला न लावा मा को चाहिए कि इंटर कोस करने के बार या नहाने के फूरान बार बच्चे को दूद पिलाने से गरेस करें, और ज्यादा बेतर यह है कि मां बच्चे को अपना दूद पिलाएए, और किसी वज़ज़ से अगर ऐसा मुम्किन ना हो तो डब्बे या गाए और बहें निकाल लिया जाए, फीडर के निपल को ज्यादा पुरान ना होने दें, इसमें चिपचापाहट महसूस होने से पहले ही तबदील कर दें, और मक्या कतन नहीं लगनी चाहिए फीडर के उपर, फीडर को कैसे बॉयल करना चाहिए, और फीडर को बाटल फीडिंग से कर दिया करें, लाइफ भी कर दिया करें, बच्चे की स्किन का ख्याल करें, अपनी बच्चे की स्किन का ख्याल करें, इसके आस बाट का महुद साफ रखें, खुद भी साफ सुतरी रहें, जब भी बच्चे को उठाईए तो अपने हाथ दो ले, बगएर जरुरत बच्चे को हस्पताल लेकर ना जाएए जरसीम लग सकते हैं इसी तरह शौपिंग मॉल और घर जरूरी तक्रीबात में बच्चों को लेकर ना फिरें बच्चे की नाक हाथ होंटों को साफ रखते रहें ताकि जरसीम एफेक्ट ना करें इसके लावा घर के अफराद को पबंद करें कि वो बच्चे के चेरे पर पाउडर ना करें बिमार इफराद और पान, शालिया वग्यरे, खाने वजख रोत उख़ते पाउडर चाहां होगा, पाउडर के जर्द के मुझे नाक होताएं लेकिन एक्तियार के साथ पॉर्डर का इस्तमाल भी किया जा सकता है और इसके लबाँ ख्यार रखे कि बच्चों के कपड़ों को तेज खश्पू वाले डिटर्जन्स से ना धोया जाए वर्ना ये सब चिज़े बच्चे की हिसाथ जिल पर अलर्जी का बाइस बन सकती है बच्चे की निए नो मुलिक बच्चे शुरू के तीन महीनों में रुसाना 15-18 गहंटे सोते हैं नो मुलिक बच्चे पूरे दिन में सिर्फ 4 गहंटे तक ही जाता है अगर आपका बच्चे जाता सोता है तो इसे जगा कर हर दो गहंटे बादू देना आपकी जिम्मेदारी है हो सकता है कि इसकी निए इतनी ज़्यादा हो कि इसे भू का एसास ही ना हो रहा हो तीन गहंटे बच्चे साथ गहंटे तक सकून की निए ले लगता है और फिर तीन ग्हेंटे तक जाग सकता है इस तुरान आप बच्ची की दिन और रात की रूटीन बना सकते हैं कि कर बच्चे को सुलाना और जगाना है जब आपका बच्चा दो हफतों का हो जाए तो आप इसे दिन और रात का फरक समझाने की कोशिश कर सकती है बिन में जब वो जागी और बल के होश में आ जाये तो इसके साथ जतना हो सक해 खेले लेकिन इस दुरान कमना जतना रोशन रक सकती है रखे इससे रोशन रुकर रात ने जब इससे दूध बिनाने लगे तो इससे मत खेले या बाते ना करे इस तरह वो जल्दी समझ आएगा कि रात वक्त सोने के लिए होता है खयार रखे बच्चे नो चादर ओड़ी है वो इसके लिए बहुत जादर थंडी है गरम ना हो अगर बच्चे को गर्मी लग रही हो तो इसके उपर से चादर हिटा दे इसके पैरों या हाथों के दर्जाह रायत पर ना जाएं क्योंकि आप तो पर ठंडे महसूस होते है अपने बच्चे को कमर के बल सुलाईए सीमी के बल या पहलू के बल ना लटाईए इसके इलावा बच्चों के नीन से रेटिर एक डीटेल वीडियो हमारी अपलोडिड है प्लीज आप वो भी देख लिजीए और इस बच्चे की नीन से मतलिक एक वीडियो में बनाओंगी जिसमें हम बच्चों की नीन से मतलिक खास टिप्स शेयर करूंगी जो के बच्चों को बहुत जरूरी होती है जो के सारी जिन्दगी बच्चों के लिए काम आते हैं बच्चों के नाखुन की देख पाल जो जारबा बच्चों के नाखुन छोटे नरम और बारिक होते हैं अगर उन्हें वक्त पर ना तराशा जाए तो बच्चे का अपना हाथ लगने से इसके चेरे पर खराशा सकती है बच्चों के नाखुन इंताही तेजी से बढ़ते हैं इसलिए इनके नाखुन बहुत इहतियात के साथ हर हफ्ते या दस तीन में काटते रही है और इस तरह काटे कि इनकी उंगली को मुक्सान ना पहुंचाए इसके लवा बच्चों को नाखुन को काटने के लिए बीबी साइस के जो नील कटर मिलते हैं वो लेके रखिए और कोशिश करें कि बच्चे का जो नील कटर है वो कोई और यूज ना करे ताकि इससे बच्चे को किसी किसम का इनफेक्शन ना हो बच्चों के हिपास दी इंजेक्शन कपकप लगवाना चाहिए इससे रिलेटिड भी हमारी वीडियो है नोजाइदा बच्चों के लिए बहुत सारी केर से लेदी tips accelerated भी हमारी वीडियो अप्लोड़िड है newborn baby की care accelerated हमारी playlist को visit कर लीजे और आने वाली वीडियो में भी और बहुत सारी वीडियो मिलती रहेंगी आपको newborn baby की care से मुतलिक और इसके लावा step by step हम मदस को guide करेंगे कि वो बचों की परविश में कौन कों से मिसाइल आते हैं और उसको कैसे हल करना चाहिए इसलिए आप हमारे चैनल को subscribe कर लें साथ में bell icon press करके notification बटन पे क्लिक कर दीजिए वीडियो को like कर दीजिए अगर आपको को question है तो नीचे comment box में कीजिए अपना बहुत यार रखेगा हमें अपने हमें याद दखेगा अला हाफीज